नमस्कार, मैं प्रियंका सिंह।
यह प्रसाद खिलाया जाता है अष्टमी और नवमी नवरात्रि में।
फ्रेंड्स, कंचिका खिलाते हैं तब। दशहरा का बहुत महत्वपूर्ण ये भोजन है फ्रेंड्स। हम आप लोग के लिए लेके आए हैं चना का सब्जी, halwa और पूड़ी, खीर, नवरात्रि स्पेशल भोजन। चलिए बनाना शुरू करते हैं। कुकर लिया है हमने, कुकर में ऑयल गरम हो गया है तो हाफ चम्मच से कम हमने साबुत जीरा डाला है, एक हरा मिर्च डाला है। मिर्च मैंने ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ क्योंकि बच्चों को मिर्च बिल्कुल पसंद नहीं है, तीता हो जाएगा तो नहीं खाएंगे। एक तेज़पत्ता हमने ऐड किया है फ़ोरन में। फ़ोरन हमारा अच्छी तरह से पक गया है। इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर दो मीडियम साइज़ का टमाटर हमने बारीक काट लिया है, इसको हमने कुकर में ऐड किया है। कुकर में ही चना का सब्जी हम बना रहे हैं फ्रेंड्स, क्योंकि जल्दी बन के रेडी भी हो जाएगा और चना भी अच्छी तरह से सीन जाएगा और आपका जो समय है वो काफ़ी बचेगा। टेस्ट भी बहुत बढ़िया आता है फ्रेंड्स। टमाटर को थोड़ा चला लेंगे कलछे से और थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा तो इसमें हम मसाला ऐड करेंगे। क्योंकि हम कुकर में बना रहे हैं ऑलरेडी, ये जब सीटी देगा तो खुद ही टमाटर गल जाएगा। यहाँ पे हम मसाला ऐड कर रहे हैं हाफ चम्मच धनिया पाउडर, हाफ चम्मच जीरा पाउडर। अब अच्छी तरह से मसाला को चला लेना है। चलाने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर हमने लिया है हाफ चम्मच से कम। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा। अब ऐड करेंगे कुकर में चना। चना मैंने जो तीन घंटा पहले फुला के रखा हुआ है उसको ऐड करेंगे। काला वाला चना मैंने डेढ़ सौ ग्राम फुला के रख दिया था। जब भी आप चना का सब्जी बनाए तो फ्रेंड्स तीन चार घंटा ज़रूर फुला दें, इससे सब्जी बहुत बढ़िया बनता है। चना हमारा अच्छी तरह से मसाला में भुजा गया है। भुनाने के बाद इसमें हम एक कटोरी, छोटे वाले कटोरी से पानी ऐड कर रहे हैं। अच्छी तरह से चला लेना है। पानी ज़रूर डालिएगा, नहीं तो कुकर में आपका चना जल जाएगा। और यहाँ पे मैंने पानी बहुत कम डाला है। कुकर बंद कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पे तीन चार सीटी दिलवा लीजिएगा।
अब फ्रेंड्स चलिए हम halwa बनाने चलते। एक फ्राई पैन लिया है। फ्राई पैन में मैंने चार चम्मच घी ऐड किया है। इसमें हम किशमिश डालेंगे और डाल के अच्छी तरह से भूनेंगे घी में। किशमिश हमारा भुना चुका है, सारा किशमिश निकाल लेंगे। गैस का फ्लेम जब भी किशमिश भुने तो लो रखिएगा, नहीं तो किशमिश आपका जल जाएगा। सारा किशमिश हमने निकाल लिया है। इसमें हम काजू और बादाम भुनेंगे। काजू और बादाम हल्का रोस्ट हो जाएगा तो इसको भी निकाल लेंगे।
काजू और बादाम भी हमारा अच्छी तरह से भुना चुका है। सारा काजू और बादाम निकाल लीजिए। निकालने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे अब सूजी। सूजी मैंने पतली वाली लिया है। पतली वाली से halwa बहुत बढ़िया बनता है। और यहाँ पे हमने भूनेंगे इसको, सूजी को। अच्छी तरह से हमारा सूजी भुना चुका है। इसमें हम पानी ऐड करेंगे। एक कप पानी ऐड करेंगे फ्रेंड्स। छोटा वाला कटोरी से हमने एक कटोरी सूजी लिया था, उसके डबल पानी इसमें डालना है। मैंने दो कटोरी पानी ऐड किया है क्योंकि ये जो गिलास है हमारा दो कटोरी पानी ये पकड़ता है। चीनी यहाँ पे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा, ज़्यादा मैं चीनी ऐड नहीं कर रही हूँ। यहाँ पे हमने तीन चम्मच चीनी इसमें halwa में ऐड किया है। और halwa को चीनी के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और जितना ही भुनाएगा तो चीनी हमारा इसमें मिक्स हो जाएगा। यहाँ पे देखिए बहुत बढ़िया हमारा halwa दिखने में लग रहा है। यहाँ पे थोड़ा घी का मात्रा कम लग रहा है तो यहाँ पे पाँच चम्मच हम घी ऐड कर रहे हैं। घी के साथ ही हम यहाँ पे ऐड करेंगे, घी के साथ ही ड्राई फ्रूट भी ऐड करेंगे और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे क्योंकि हमारा halwa बन के रेडी हो चुका है। और यहाँ पे एक दो सेकंड भूनेंगे क्योंकि हमने काजू भी डाला है, किशमिश भी डाला है, बादाम भी डाला है और यहाँ पे घी भी डाला है कि अच्छी तरह से थोड़ा भुना जाए। तो गैस का फ्लेम बंद कर देना है। halwa हमारा बन के रेडी हो गया है। यहाँ चलते हैं चना देखने। हमने चार सीटी दिलवाया है फ्रेंड्स और देखिए चना कितना बढ़िया बन के रेडी हो चुका है। माता रानी की कृपा से सारा खाना बहुत बढ़िया और बहुत टेस्टी लग रहा है, बना हुआ है। खीर मैंने ऑलरेडी बना के रख लिया हुआ था फ्रेंड्स। यहाँ पे हमने खीर, halwa, चना का सब्जी और पूड़ी कन्याओं के लिए बनाया है। मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगले वीडियो में फिर आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए जय माता दी।